अगली खबर आ रही है ग्वालियर से, जहां एक कारोबारी को जल्दबाजी में अकाउंट नंबर टाइप करने की गलती 3.5 लाख रुपए की पड़ी है। कारोबारी कुछ दिन पहले Pitambara food private limited firm को 3.5 लाख रुपए का पेमेंट कर रहे थे, लेकिन अकाउंट नंबर लिखते समय एक नंबर गलत होने से ग्वालियर के दही मंडी रितु इंटरप्राइजेज के अकाउंट में चला गया। जब व्यवसायी को यह पता लगा तो उन्होंने उस फर्म से संपर्क किया जिनके अकाउंट में कैश चला गया है। कुछ दिन उन्होंने कैश लौटाने की बात कही, इसके बाद वह टहलाने लगे। अब कैश देने से मुकर गए। घटना जनकगंज स्थित पीजीवी कॉलेज की यूनियन बैंक ब्रांच की है। जब व्यापारी की शिकायत पर पुलिस ने अमानत में खयानत का मामला दर्ज किया है। शहर के जनकगंज स्थित समाधिया कॉलोनी निवासी अजय पुत्र जयराम खुशवानी व्यवसायी हैं। उनका खुशवानी इंटरप्राइजेज के नाम से चॉकलेट का व्यवसाय है। जुलाई माह में उन्हें पीताम्बरा फूड प्राइवेट लिमिटेड को 3.5 लाख रुपए का पेमेंट करना था, जिस पर उन्होंने पेमेंट करने के लिए पीताम्बरा फूड प्राइवेट लिमिटेड के खाता क्रमांक आखिरी के 3 अंक में भेजना था, लेकिन गलती से पैसे इस खाते में ना भेजते हुए एक अंक की गलती से खाता क्रमांक 288 में रितु जैन की फर्म रितु इंटरप्राइजेज दही मंडी में पहुंच गया। भुगतान करने के बाद व्यापारी को लगा कि उसने फर्म को पैसा पहुंचा दिया है, लेकिन जब पीताम्बरा फर्म के मालिक ने पेमेंट की रिकवरी के लिए कॉल किया तो व्यापारी ने जांच की और पता चला कि 3.5 लाख का भुगतान एक नंबर की गलती से पीताम्बरा फर्म के स्थान पर दही मंडी की एक फर्म के खाते में चला गया है। इसका पता चला तो वह उक्त फर्म के मालिक से मिले और पूरी बात से अवगत कराया। रितु इंटरप्राइजेज फर्म के मालिक ने पैसे आने और उन पैसों से माल भरने की कहकर कुछ समय बाद पेमेंट करने को कहा। रुपयों को वापस करने के लिए जब अजय ने दबाव बनाया तो रितु इंटरप्राइजेज के मालिक द्वारा हर दूसरे दिन एक नया वादा कर उन्हें जल्द ही वापस करने का आश्वासन दिया। हर बार वह अपने वादे से मुकर जाता। जब उन्होंने दबाव बनाया तो साड़ी कारोबारी ने उन्हें 4 चेक दे दिए। जब चेक बैंक में लगाए तो चेक बाउंस हो गए। जब वह साड़ी कारोबारी के पास पहुंचे तो उन्होंने पैसे लौटाने से इनकार कर दिया। ठगी का एहसास होते ही पीड़ित थाने पहुंचा और मामले की शिकायत की। पुलिस ने उनकी शिकायत पर मामला दर्ज कर लिया है। इस मामले में जनकगंज थाना प्रभारी आलोक सिंह परिहार का कहना है कि पीड़ित व्यवसायी की शिकायत पर जांच के बाद मामला दर्ज कर लिया है। मामले की जांच की जा रही है। जांच में जो तथ्य आएंगे उसके आधार पर आगे की कार्यवाही की जाएगी।
खुशवानी इंटरप्राइजेज द्वारा एक अपराध पंजीबद्ध कराया गया है, जिसमें उन्होंने किसी व्यापारिक खाते में पैसे ट्रांसफ़र किए थे जो गलती से किसी और ऋतु कलेक्शन के खाते में चले गए। जब उन्होंने बैंक से जानकारी ली तो जानकारी प्राप्त होने पर वो उनके घर गए और घर से उन्होंने जब वो बोला कि भाई मेरे पैसा गलत तरीके से आपके पास आ गया, आपसे हमारा कोई भी ट्रांजेक्शन या लेन देन नहीं है। उन्होंने आश्वासन दिया कि मैं शीघ्र वापस कर दूंगा और 1 लाख रुपए का उन्होंने चेक भी दिया उनको, लेकिन वो चेक वापस बाउंस हो गया और बाउंस होने के बाद भी उन्होंने कोई पैसे उनको वापस ना करते हुए उनको डराया धमकाया। इस कारण से फरियादी थाने पर उपस्थित आया और उसकी प्रथम सूचना दर्ज कर हम विवेचना कर रहे हैं।